नमस्ते, ओम शांति। आज आपका दो सौ तिरासी दिन का ईश्वरीय वरदान आपके यूट्यूब चैनल पर। और आज परमपिता परमात्मा हमें क्या सिखाते हैं जिससे कि हमारा संबंध औरों के साथ में बेहतर होता जाए। लेकिन उसके लिए पहले हमें करना क्या है वो हम सीखेंगे यहाँ पर। तो परमपिता परमात्मा कहते हैं आज के वरदान में, सर्व के दिलों के राज को जान, सर्व को राजी करने वाले सदा विजयी भव। अगर हम सबके दिलों के राजों को पहचान जाएँ तो कोई भी हमसे नाराज नहीं होगा, क्योंकि हमने उनके राज पहचान लिए तो हमसे कोई नाराज क्यों होगा। लेकिन वो राज समझने के लिए करना क्या पड़ेगा वो परमात्मा हमें आगे इस विस्तार में बताएँगे। जैसे कि परमपिता परमात्मा को भी हम कहते हैं, भगवान आप तो हमें जानते हो, आप हमारे दिल को पहचानते हो, आप मेरे दिमाग को जानते हो, आपको पता है मैंने कुछ गलत नहीं किया, मैंने कुछ गलत नहीं बोला, मैंने कुछ गलत नहीं सोचा, फिर मेरे साथ ये सब कुछ क्यों हो रहा है? बोलते हैं ना कभी कभी हम। तो परमपिता परमात्मा कहते हैं वैसे आप भी मेरी ही संतान हो, मेरे बच्चे हो, तो आपके पास भी वो शक्ति होनी चाहिए कि आप औरों के दिलों के राजों को पहचान पाओ, ताकि आप और औरों के बीच में कोई मिसअंडरस्टैंडिंग, गलतफहमियां ना हो, जिस कारण से आप बोलते हो कि मैंने क्या किया, पता नहीं क्या हो गया उनको, क्या हो गया मेरे साथ में, तो वो मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो, उसके लिए परमात्मा आज समझाते हैं इस वरदान में करना क्या है। बाबा कहते हैं विजयी बनने के लिए, विजयी मतलब संबंधों में विजयी बनने के लिए एक के दिल के राज को जानना है। विजय बनने के लिए हर एक के दिल के राज को जानना है। अगर आप एक टीम लीडर हैं, अगर आप एक ऑर्गेनाइजेशन के हेड हैं, अगर आप घर के फैमिली के मेंबर हैं, आप सबसे लेट्स से आप सबसे बड़े मेंबर हैं फैमिली के, माता पिता हैं, तो आपको सबके दिलों के राज जानने जरूरी हैं। उसके लिए पहले परमात्मा कहते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज करनी क्या है, देखे किसी के मुख द्वारा निकलने वाले आवाज से उसके दिल के राज को जान लो तो विजयी बन सकते हो। लेकिन दिल के राज को जानने के लिए अंतर्मुखता चाहिए। हम दिन भर बाहर मुक्ता में रहते हैं, हम औरों को अपनी भावनाएँ समझाने में बिजी रहते हैं, हम औरों को करना क्या है, क्या करना है, क्या नहीं करना है उसको समझाने में बिजी रहते हैं। हम अपने बारे में ही ज्यादा दिन भर सोचते रहते हैं। परमात्मा कहते हैं अंतर्मुखता मतलब कि आप अपने मन की गुफा में बैठ करके अपने मन के थॉट्स को क्लियर करो। अगर हमारे अंदर ही बहुत ज़्यादा थॉट्स चल रहे हैं तो हम औरों की बातों को कैसे सुन पाएंगे। अगर हमारे अंदर अपने मन के अंदर ही बहुत सारी परेशानियां चल रही हैं जिनको हमने MEDITATION के द्वारा, ज्ञान के द्वारा क्लियर नहीं करी हैं, तो हम औरों को समझ कैसे पाएंगे।
तो अगर आपका घर का फ्रिज अगर पूरा फुल है तो उसके अंदर आप कोई नई चीज़ तो डाल नहीं सकते। तो मन का फ्रिज भी क्या हो? खाली हो, हल्का हो, तब जाकर के आप उसमें कुछ डाल पाएँगे। नहीं तो कुछ भी डाला जाएगा, वो मिक्स हो जाएगा। फ्रिज में बहुत सारी चीज़ें डालते हैं तो सब चीज़ों का क्या होता है, उसको ढक करके रखते हैं। उसकी स्मेल पूरी फैलनी शुरू हो जाती है। फ्रिज के अंदर एक चीज़ की स्मेल दूसरे में स्मेल आती है तो उसको हम ढक के रखते हैं। तो उसी तरीके से हमारे मन के अंदर भी जो भी संकल्प चल रहे हैं, उनको हम अलग अलग कंपार्टमेंट में सुलझा के रखें उनको। नहीं तो फिर क्या होगा, एक की खुशबू दूसरे में चली जाएगी, दूसरी खुशबू तीसरे में चली जाएगी। तो किसी ने कुछ बात करी हमारे साथ में, हमारे अंदर कुछ और ही सोच है, हमारे अंदर कुछ और ही हमने उसके बारे में सोच के रखा है। किसी के पास्ट, किसी के वर्तमान को देख करके अगर हम कुछ सोचें, या पास्ट की कोई पुरानी चीज़ पड़ी हुई है हमारे फ्रिज में, मन रूपी फ्रिज में, और उसने कुछ नया बोला, तो उसकी गंध उसके नए बोलने वाले विचारों में फैल जाती है। तभी हम किसी किसी को हम जब देखते हैं तो हम पुराने उसके कर्मों के अनुसार उसको देखते हैं। और ज़्यादातर ये होता है फैमिली मेम्बर्स में कि हमारी जो सोच होती है वो दूसरी बातों को या कुछ नई चीज़ों को हमें फ़िल्टर नहीं करने देती है। हमारे संकल्प पुराने जो किसी के बारे में होते हैं, किसी के बारे में जो हमें सोच के रखा होता है, वो इफेक्ट करते हैं उसके वर्तमान को। तो वो इंसान कुछ आपके साथ में शेयर कर रहा है, लेकिन आपके अंदर की जो सोच है उसके बारे में, उसके पास्ट के बारे में, वो आपको ठीक तरीके से उसको समझने नहीं दे रही है। तो संबंधों में वहीं पर प्रॉब्लम आ जाती है। तो परमात्मा चाहते हैं कि हम अंतर्मुखी होकर के पहले अपने मन के फ्रिज के अंदर जो जो चीज़ें हैं उनको तो हम क्लियर करें। किसी के पास्ट के बारे में कुछ गलत सोच के रखा हुआ है, वो तो व्यक्ति है ही ऐसा, उसने करना ही ऐसे है, उसने बोलना ही ऐसे है। ये होने से हमारे अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स उत्पन्न होती है। हम हर किसी के साथ में मिलजुल कर नहीं रह पाते। तो परमात्मा कहते हैं उसके लिए अंतर्मुखता चाहिए। अंतर्मुखी होने का मतलब ये नहीं कि आप घर को बंद कर दें, किसी से मिले ना, आप बात करना कम कर दें लोगों से। अंतर्मुखता का मतलब है कि आप कुछ समय लेकर के MEDITATION में अपने मन के अंदर औरों के प्रति, हमारा हिसाब किताब तो औरों के साथ होता है ना, व्यक्ति के साथ तो होता है ना, कुत्ते बिल्ली के साथ तो हिसाब किताब नहीं होते बड़े बड़े बड़े, तो इंसान के साथ ही होते हैं। हम इंसानों के बारे में पूरे दिन सोचते रहते हैं, किसी के साथी के बारे में सोचते हैं, संबंधी के बारे में सोचते रहते हैं, उसने ये बोला, उसने ऐसे किया, उसने वो किया। परमात्मा कहते हैं MEDITATION में बैठ करके, गुफा में बैठ करके, अंतर्मुखी होकर के, अंदर का जो मुख है, मन भी बोलता रहता है, बोलता रहता है, बोलता रहता है दिन भर कुछ ना कुछ, चाहे आप मुँह से ना बोले लेकिन अंदर मन चलता रहता है ना, वो जो अंदर का मुख है उसको आप चुप कराएँ। किसी के बारे में अंदर ही वो ऐसा है, उसने ऐसे किया, वो ऐसे कैसे व्यक्ति है, वो तो बड़ा गंदा है, वो तो ऐसा करता रहता है, उसकी सोच देखो कैसी है। ये अंदर जो बातें चलती रहती है वो है अंतर्मुख की गुफा को चुप कराना है, उसको उसको क्लीन और क्लियर करना है, तब जाकर के हम औरों को समझ पाएँगे और कहना क्या चाहते हैं, उनके भाव को पहचान पाएँगे और फिर उसके अनुसार हम हर एक के साथ में अपना संबंध अच्छा रख पाएँगे। तो अंतर्मुखता चाहिए।
जितना अंतर्मुखी रहेंगे, उतना हर एक के दिल के राज को जानकर उसे राज़ी कर सकेंगे। तो परमपिता परमात्मा के मन में थोड़ा कोई ना कोई उलझने चलती रहती हैं दिन भर। तो परमात्मा पिता तो बिल्कुल ज्ञान के सागर हैं, शांति के सागर हैं। उनके मन के अंदर कोई टेंशन, कोई स्ट्रेस नहीं है कि आपके मन के अंदर टेंशन, स्ट्रेस हो, आपका बच्चा अगर आपसे कुछ बात करे, आप उसको डांट दो। अरे, बात उसने कुछ करी, हम उसको समझ नहीं पाए, क्यों? हमारे अंदर टेंशन, स्ट्रेस है। तो अंतर्मुखता अपनी अंदर की गुफा में जाकर के पर अपने स्ट्रेस को क्लियर करना है। कुछ बदबूदार चीज़ अगर फ्रिज में पड़ी होती है, उसकी बदबू चारों तरफ़ फैल जाती है। तो संकल्प रूपी बदबूदार चीज़ को अपने संकल्प, अपने मन के संकल्पों से क्लियर किया जाए, साफ़ किया जाए, उसको निकाल करके या तो फेंक दिया जाए उसको बाहर। तो परमात्मा कहते हैं कि उसके लिए आपको अंतर्मुखी होना पड़ेगा, अपने मन को ठंडा रखना पड़ेगा फ्रिज के जैसे, और उसके अंदर जो जो गलत चीज़ें हैं, गंदी चीज़ें हैं, बदबू, बदबूदार बातें हैं, सोच है, उसको निकालना ज़रूरी है। वो करें कैसे? उसके लिए आपको परमपिता परमात्मा के ईश्वरीय विश्वविद्यालय में आकर के ज्ञान लेना ज़रूरी होगा। इसको कहते हैं RAJYOGA MEDITATION, जो कि केवल परमपिता परमात्मा सिखा सकते हैं, कोई व्यक्ति नहीं। तो आज का आपका दिन शुभ हो। अगर आपको कुछ इसमें अच्छा लगे तो उसके बारे में आप ज़रूर कमेंट करें। ओम शांति।